तो ट्वेल्थ क्लास आप सबका स्वागत है, वेलकम है आज के topic how to make time table. आप अपने वक्त का इस्तेमाल बोर्ड की तैयारी के लिए अभी से कैसे करें। मेरे पास ऐसे बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि सर TIME TABLE नहीं बन रहा, लॉकडाउन में परेशान है, स्कूल तो खुले नहीं, कैसे पढ़े, क्या करें, समय का इस्तेमाल कैसा करें, समय को कैसे यूज़ करें हम, आपके पास जो टाइम है उसका क्या करें। देखो, इस वक्त आपके पास जो सिचुएशन है उसमें दो बातें हैं जो आपको याद रखनी है। सबसे पहली बात आती है लिखित, जिसे आप बोलते हैं रिटर्न वर्क। इसको आप कॉम्प्रोमाइज़ तो कर ही नहीं सकते, क्योंकि आपके हर स्कूल से आपसे चाहे आप कुछ भी कर लो, नोट्स दिखाने हैं, क्वेश्चन आंसर दिखाने हैं, तो रिटर्न वर्क तो आप जो कर रहे हैं वो तो आपको करना ही पड़ेगा। इसके लिए आप कुछ नहीं कर सकते, जितना जल्दी हो रिटर्न वर्क को निपटा के अलग कर दो। क्योंकि रिटर्न वर्क देखो होता क्या है, जैसे आपके ऊपर प्रेशर है, ऐसे एक टीचर पे, जैसे मेरे पर भी प्रेशर आता है कि लगातार भैया आपने जो पढ़ाया है बच्चों से क्या आया, असाइनमेंट दिखाओ, तो फोटो मंगवानी पड़ती है, क्या करें, काम है करना पड़ता है। ऐसे ही आपके ऊपर भी प्रेशर है, अभी लिखित काम भी करना है। लेकिन ट्वेल्थ में लिखित काम को आप जब कर रहे हैं, इसकी एक टेक्निक को इस्तेमाल करिए, ये बहुत बढ़िया काम आएगी आपको। आप जो ट्वेल्थ में रिटर्न वर्क को कर रहे हैं, लिखित कार्य को कर रहे हैं घर पर, उसमें अपना एफर्ट जरूर डालें, अपना प्रयास जरूर करें। यही कारण है कि मैं भी चाहूं तो पीडीएफ में नोट्स दे दूं आपको, दुनिया बेच रही है, मेरा भी धंधा चल सकता है, मेरे पास तो अच्छे खासे नोट्स बने हुए इतने मोटे, मैं आपको दे दूंगा, लो भाई पैसे दो और ले जाओ। लेकिन जब आप खुद मेहनत करेंगे जिस रिटर्न वर्क पे, क्वेश्चन भले ही आगे से आए हो, आंसर आप अपने दिमाग से खुद ढूंढकर खुद बनाकर लिखेंगे, तो आप देखना आपका 50% काम हो चुका होगा। ये मेरा दावा है, अगर आप मेरे नोट्स खुद बना रहे हैं, क्योंकि आपका अपना एफर्ट या मेहनत उसमें डल चुकी है, तो आप 50% काम हो चुका होगा। अब आता है मेन काम कि भैया इससे काम थोड़ी चलेगा, आखिरकार हम प्रिपेयर कर रहे हैं बोर्ड के लिए, तो याद भी करना है। जो लर्निंग प्रोसेस है, दूसरी बात, दूसरा प्रोसेस कौन सा है, लर्निंग का। अब लर्निंग में क्या करें ये मैं आपको बताता हूं। तो ट्वेल्थ क्लास, दूसरा जो आपके सामने क्वेश्चन है और वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई लर्निंग का क्या करें। लर्निंग मतलब याद करने की प्रक्रिया या प्रोसेस को कैसे पूरा करें। अब इसके लिए आपको एक छोटी टेक्निक देता हूं। Give 30 to 45 minutes to each subject या एवरी सब्जेक्ट।
जो हिंदी में है मैं उनके साथ हिंदी में बोल रहा हूँ, इंग्लिश में लिख रहा हूँ। 30 से 45 मिनट आप अपने हर सब्जेक्ट को दीजिए याद करने के लिए। मतलब जो आपने जिस दिन लिखित कार्य किया है वो उस दिन याद कर लेना है। अब इस 30 से 45 को कैसे इस्तेमाल करना है इसका भी मैं आपको बता देता हूं। अगर कोई सब्जेक्ट इजी है तो उसको 30 दे दीजिए। कई बार होता है कि भाई हो सकता है किसी को हिंदी आसान लगती हो, किसी को मैथ आसान लगता है, किसी को कुछ मुश्किल लगता है, किसी को पॉलिटिकल मुश्किल लग सकती है, किसी को हिस्ट्री आसान लग सकती है। तो जो इजी है उसको 30 दे दीजिए। और इसका जो टाइम है, यहां से अगर हमने 15 मिनट बचाए हैं, वो 15 निकाल कर किसी हार्ड सब्जेक्ट को दे दीजिए और उसके साथ मैनेज करिए टाइम को। इससे क्या होगा, जो हार्ड है उसको ज़्यादा टाइम मिल जाएगा और जो ईजी है उसे कम मिल जाएगा। अगर कोई ऐसा सब्जेक्ट आपके पास है जिसको आपको लगता है कि नहीं भाई एडिशनल है, इसको हमें अभी टाइम देने की कोई ऐसी ज़रूरत, नीड नहीं है, अभी ज़रूरत नहीं है, तो उसको मत दीजिए। उसका भी कुछ टाइम निकाल कर, 15-20 मिनट निकाल कर आप उस सब्जेक्ट को दीजिए जो हार्ड है, जो इसके लिए आपके सबसे जो वीक पॉइंट है, जो कमज़ोर पहलू है, उसको जाकर दीजिए टाइम। अब बात तो ये आ जाती है कि कम से कम 2 आवर्स और 30 मिनट्स तो आपके हो गए याद करने के, आपका हो गए, ये ठीक है। लेकिन अगर आप इसको 2 घंटे भी कर लेंगे तो दिन में 2 घंटे आप याद करने के निकाल सकते हैं, आसान और मुश्किल वाले को मैनेज करके। तो 2 घंटे आप निकाल सकते हैं और लिखने का कार्य कम से कम आता होगा 2 घंटे का। अब एक बात और बता दूं मैं आपको, जो आपका रिटर्न वर्क है आप उसको हल्के में ले रहे हैं कि भाई रिटर्न वर्क इतना क्यों करे, लेकिन आपने कभी एक बात देखी है, मैं आपको अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस बताता हूँ। जब मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ता था तो हमें बहुत बड़े बड़े आंसर लिखने पड़ते थे और हम लिख देते थे 10-10 पेज के आंसर। जब मेरा इस लेक्चरार में सिलेक्शन था तो मैंने 2 घंटे में 35 पेज के आंसर्स एकदम बढ़िया वाले बन लिखे थे। अब सोचो कैसे लिखे होंगे। आपकी राइटिंग स्पीड भी आपके साथ जाती है आपके एग्जाम में। सिर्फ आपका याद किया हुआ पहलू आपके साथ नहीं जाता, आपकी राइटिंग स्पीड भी आपके साथ जाती है। दिमाग कितना भी तेज सोचे, हाथ से लिखोगे तो सही, उसके लिए तो रिटर्न वर्क की स्पीड बना के रखो, वरना अभी तो चलो किसी तरह से पास हो जाओगे। यूनिवर्सिटी में क्या करोगे, ग्रेजुएशन में क्या करोगे, आगे अपनी हायर स्टडीज में क्या करोगे, वहाँ आपके साथ आपकी मेंटल स्किल जो याद करने की जो ताकत है उसके साथ साथ ये हाथ की स्पीड भी जाती है, जो लिखने का ये ऐसे फटाफट, और जितना जल्दी आप ये लिखने की स्पीड इंप्रूव करोगे आप देखोगे आपके पेपर छूटेंगे नहीं। तो टाइम तो देखो लग रहा है मैं मान रहा हूँ, लेकिन अगर दिन में पाँच घंटे, चार से पाँच घंटे निकाल सकते हो तो निकालो ज़रूर। और लिखने की आदत को कभी भी ये मत सोचो कि ये आपके काम नहीं आएगी। मैं देख रहा हूँ ऑनलाइन आजकल क्या दुकान चली हुई है, लोगों ने यूट्यूब पे व्हाट्सएप नंबर डाल दिया अपना और बच्चों को पीडीएफ फाइल प्रोवाइड करा रहे हैं। क्या खेल रहे हो बच्चों के भविष्य के साथ यार? वो जो पीडीएफ फाइल का ये नाटक जो शुरू किया है, ऐसा क्यों किया है? आपकी लिखने की आदत चली जाएगी, फिर क्या होगा, सिर्फ आप पास होगे, लेकिन आपको 35-40 पेज का पेपर कभी कभी यूनिवर्सिटी में आगे हायर एग्जाम में, आपके एंट्रेंस एग्जाम में आया तो आप कैसे पढ़ोगे, कैसे लिखोगे? इस बात को दिमाग लगाओ। पीडीएफ फाइल मैं भी दे सकता हूं, लेकिन मेरे को बेचना नहीं है, मेरे को धंधा नहीं चलाना है। मुझे आपके अंदर स्किल डालनी है, इंप्रूव करना, आपको दिन ब दिन आपके अंदर विकास करना है, डेवलप करना है चीज़ों को। इसके लिए मैं कह रहा हूं इतना टाइम इसे निकालो और लिखित की भी आदत डालो। इस हाथ को आराम देकर खराब कर लोगे तो क्या फ़ायदा होगा? पहले के ज़माने में इंसानों के पूंछ होती थी, सुना है ना आपने, बंदर से ने पूंछ होती थी, लेकिन धीरे धीरे चली गई क्योंकि उसका कोई यूज़ नहीं था। तो ये हाथ ऐसे क्या यूं लटका के थोड़ी जाएंगे हम, इसका काम तो करोगे। तो पढ़ाई भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन लिखित के लिए आपकी स्किल भी इंपॉर्टेंट है। जितनी अच्छी राइटिंग स्किल होगी उतना जल्दी आप दिमाग का लिख पाओगे पेपर पर। तो दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन बना कर चलो। इतना टाइम निकाल लो, दो से ढाई घंटे याद करने का और दो से डेढ़ से दो घंटे लिखने का, तो आप चार से साढ़े चार घंटे में कर लोगे। हाँ, ये अभी के लिए है, अक्टूबर तक। नवंबर आते आते इसको बढ़ाएंगे हम, और वो भी बता दूंगा मैं कितना करना है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये बात मेरी समझ में आ गई होगी। पीडीएफ नोट्स के चक्कर में मत पड़िए, ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं दुनिया तो पढ़िए, लेकिन कहीं भी आप अपनी स्किल के साथ, अपनी काबिलियत के साथ कोई समझौता मत करना, क्योंकि समझौता करते के साथ ही आदमी को आलस या लेजीनेस आने लग जाती है और वो बिल्कुल फिर इंसान को अंदर से ख़राब कर देता है। फिर आपकी आदत मेहनत करने की चली जाएगी और अभी आपकी उम्र है, फिर आप आगे पछताएंगे। हमेशा एक बात याद रखना कि कल पछताने से अच्छा है कि आज कुछ मेहनत कर ले। वो एक जोक आपने सुना होगा, व्हाट्सएप पे चलता रहता है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। एक आदमी पार्क में सो रहा था, तो कोई गया उसके पास, हाँ भी क्या कर रहा है? कह रहा है मैं बदला ले रहा हूँ। कह रहा किससे?
वक्त से। कह रहा कैसा बदला? कह रहा पहले वक्त ने मुझे बर्बाद किया, अब मैं वक्त को बर्बाद कर रहा हूं। तो ऐसा मत करो, वक्त आपके पास है, लॉकडाउन है कोई बात नहीं, हमारे जैसे बहुत हैं आपके काम कर रहे हैं, लेकिन आप अपने वक्त का पूरा इस्तेमाल यूज़ करते रहिए। और मैं तो POLITICAL SCIENCE में आपके साथ हुई, और ज़रूरत पड़ी तो एंड में हिस्ट्री के लिए भी आऊँगा, लेकिन अभी मेरा POLITICAL SCIENCE का ही सिलेबस में जितना कवर कर लूँ अच्छा है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको TIME TABLE और टाइम कैसे मैनेज करना उसका समझ में आ गया होगा। कोई क्वेश्चन अभी भी हो तो मुझसे पूछ सकते हैं, लेकिन लिखने की आदत के साथ साथ याद करने की आदत को भी बनाए रखिए और बने रहिए मेरे साथ। मैं हूं विक्रांत, आप देख रहे हैं POLITICAL SCIENCE 90 plus marks.